यारो, क्यासे हो? आज नय सेग्मेंट की शुरुवात करते हैं सभी सोसल खबरे इस पूरे वर्ड में जितनी भी सोसल खबरे होंगी वो मिलेंगी आपको हर सूबा यारो, लेकिन आज की सारी खबरे, चानने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमें यह खबरे जाननी ही क्यूं है, आप यह वीडियो देख झू रहे हैं, आप अमना किम्ती टाइम इसे दे रहे हैं, आपको इस वीडियो से क्या वैल्यू मिलेगी यह आपको पता होना चाहिए, तो यह कई बार होता है कि बहुत सारी दुनिया में खबरे चल रही होती है, लोगों के साथ कुछ बुरा हो रहा होता है, लोगों के साथ कुछ इसलिए मैं विश्थेक आज स सुर्वार करता हूँ यह social episode सी और हर रोज सुबा आपको 10 बजे मिलने वाला है और आप इससे enjoy करताएंगा और तब ये पता होना चाहिँ कि दूनिया में चल रहा है। तभी Cultural में पता किया होता है हमें ये पता नहीं होता कि कि दुनिया में क्या जल रहा है। कुछ चीज़ए हम मिस्कर देते हैं। पिर आफुरी में चैantically करका देते हैं या फिर जानना मिले बहुत जरूरी था पर मैं जान नहीं पाया इन सभी समस्त्याओं वो दूर करने के लिए मैं आज चुपा हूँ और स्टार्ट करते हैं अफसा पहला सोसल का एपिसोड और बात करेंगे लास्ट 24 गंटी की सारी सोसल ख़बरों की इरान और यूसे की लेटेस्ट बात इसकी चल रही है कि इरान को नुक्लियर पावर दे दिया जाए दिखते हैं इरान को नुक्लियर पावर मिलती है कि नहीं यारो इक भी टॉक अबाउट आवर नेक्स्ट निउस एलवान मस्क्ट लोयर्स और कंप्लेंग इन कोट अंगेस्ट विसल पॉर रिवेलिंग डाटा ऑफ ट्विटर एलवान मस्के वकील ये भी चाहते हैं कि जितने भी फेक अकाउंट ट्विटर पे बने हुए हैं उनको हटाया जाए इसके काउंटर में ट्विटर ने ये बोला है कि हमारे फेक अकाउंट एक्षिली प्रयाग अगर्वाल जो ट्विटर के सीओं हैं उन्होंने कहा है हमारे पास जादा फेक अकांट नहीं है और ट्विटर की टीम ने कहा है कि जब हमने अलोनमस के साथ एग्रिमिट किया था तब हमने बताया है कि यूएस के साथ हमार सिक्योर्टी लिंक है और ट्यूटर में कोई भी कैम और पेक अकाउंट्स नहीं है और इस बात को एलोन मस्क ने भी एग्री किया था लेकिन अब वो बतल गए हैं और श्वायत को कप्रेव कर रहे है कुछ समझी नहीं पर एकलग में लगत जाएगा नहीं मिपनी फश्य मिसायल अटैक से यूक्रेन के पाइस सोल्जर या आदमी मारे गए हैं एक लिए पूरा सीन युक्रेइन का और रस्या का बहुत ही लंबे दिनों से चल रहा है छे मन्त हो गए हैं इसको और अभी तक यह अभी तक इसका सोलुशन नहीं निकला है क्या क्या बड़े बड़े काम और करना में होने वाले हैं देखने को मैं मिलते रहेंगे लेकिन ये जो रस्या कर रहा है ये विर्कुल भी अच्छी चीश नहीं है फ्रीडम को सब्सक्राइज करना और नेक्स न्यूज इन पाकिस्तान है विर रेनफाल रिकोर्ड रेनफाल इस फॉलिंग और वहां पर इतनी बारिष एक्टली बारिष तो हर जगा हो रही है ये फूरे वर्ड में और क्लाइमेट चेंज से ये बहुत बड़ी प्रब्लम बन चुकी है कहीं पर सुखा पढ़ रहा है कहीं पर वाटर लेवर राइज हो रहे हैं और कहीं पर बहुत ज़्यादा भेहंकर बारिष हो रही है और इसी के चक्र में पाकिस्तान में 800 लोगों कि जान गई बारिष कितनी खटरना को सकती है एक्चली में एक क्लाइमेट चेंज की वज़े से हुआ है और लोग अपनी मर्जी करते हैं और लोग अपनी होता है लोग आई एक और खबर आगए इजिप्ट से और तों के साथ सहीं हो रहा है विमेंस के साथ क्राइम्स हो र सब जानते हैं कि पूरे वर्ड में कितने ज्यादा क्राइम होता है विमेंस के साथ गर्ल्स के साथ और यह प्रॉब्लम और बढ़ती जा रही है और इसका एक बहुत बढ़ा एक्जामपल है एजिप्ट अगली नियुस की तो यहां पर जो और जो बाइन भाईया ने कर लिया गया है जो बाइडन के द्वारा और इस्टुडेंट के लिए एजुकेशन और भी मैंगी कर दी है एक्जली के स्टुडेंट इससे खुसोंगे क्यों पढ़ना नहीं पड़ेगा अगली नियुस की जो की निकल आती है ताइवान और चाइना को कॉन्फिक्ट से ज सिरियस कॉंट्रिक्ट चल रहा है लेकिन अगर बात करो मेरी तो ताइवान एक इंडिपेंडेंट कंट्री है उसे तंग नहीं करना चाहिए अगर चैना को अपने साथ में ताइवान को मिलाना ही है तो वहां के लोगों को वह अच्छी चीजे दे लोग अगर कंवेंस तो आराम से पूरी कंट्री एक हो जाएगी बात करेंगे पॉलेंड में जितने भी उक्रीनियन रह रहे हैं उनको दुबारा उक्री में जाने से डर लग रहा है और कुछ महान लोग अपने देश को बचाने के लिए अपनी चांड की फिकर ना करते हुए छे माइनों से सब्सक्राइब करें अगर हमारी सेगेंड न्यूस की यूके में रवांडा के पहुत सारे मिग्रेंट आ रहे हैं और जिससे यूके परिशान हो रहा है करेंडा और जर्मनी के बीच में हाइड्रों सिप्मेंट्स की डेल हो चुकी है और 2025 से इन दुनों के बीच में इंडियन एक है ब्रेटिस कौन बनेगा नीचे कमेंट में बताओ